Hello everyone, welcome back to my YouTube channel kavya Rise. कैसे हैं आप सभी? Hope you guys are doing well. So मैं आज आपके लिए लेके आ गई हूँ वापस से एक न्यू वीडियो। न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ पांच ऐसी टिप्स के बारे में जो आपके लुक को यंग दिखा सकती है। और ये चीज़ की आज के डेट में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि क्या होता है कि हम जैसे अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, जैसे रहते हैं, जैसे अपने आप को कैरी करते हैं, उसके ऊपर अपना सारा कुछ डिपेंड करता है। अगर हमारी एज बहुत ज़्यादा नहीं भी है, बट अगर अपन उस हिसाब से अपने आप को कैरी नहीं कर रहे हैं तो हम आगे वाले को बहुत ज़्यादा ही मैच्योर दिखते हैं, बहुत ज़्यादा एज वाले दिखते हैं। और अगर हमारी एज बहुत ज़्यादा भी है लेकिन हमने आपको अपने आप को उस हिसाब से कैरी किया हुआ है तो हम आगे वाले को अपना लुक यंग भी दिखा सकते हैं। वो अपने ऊपर रहता है कि हम किस तरीके से आगे वाले को अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या खुद को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो, मैं वीडियो में ज़्यादा बात नहीं करूंगी और वीडियो में आगे बढ़ूंगी। पांच ऐसी टिप्स बताऊंगी जो आपको आपके लुक को यंग दिखा सकती है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं सो मेक श्योर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली के शेयर कीजिए ताकि मेरा अगला वीडियो जब आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सो, वीडियो में मैं आगे बढ़ रही हूँ। पहले टिप्स मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि अगर आप पोनी मतलब बाल आपको बांधने का शौक़ है, मैं लड़कियों के लिए बात कर रही हूँ, अगर आपको बाल बांधने का शौक़ है और आप डेली कहीं जाते हैं आते हैं आप बाल बांध के ही रखते हैं, तो मैं आप दोनों साइड में दो वीडियो लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि एक साइड में मैंने जो पोनी की हुई है वो नीचे साइड बांधा हुआ है, एक साइड में जो पोनी की हुई है जो ऊपर साइड बांधा हुआ है। दोनों में आपको डिफरेंस दिख रहा होगा कि अगर हम ऊपर पोनी लगाते हैं तो हमारा जो फेस है वो यंग दिखता है और अगर हम नीचे पोनी लगाते हैं तो हमारा जो फेस है वो थोड़ा मैच्योर दिखता है। आप दोनों में डिफरेंस खुद ही जज कर सकते हो, क्योंकि क्या होता है ऊपर हमने पोनी लगाया तो हमारा फेस में क्यूटनेस यंगनेस दिख रही है और इस साइड में जो हमने जो नीचे पोनी लगाया है उसमें हमारा जो फेस है वो थोड़ा मैच्योर दिख रहा है, थोड़ा हमारा एज जो होता है ना, जिस की एज हो जाती है उस टाइप का दिख रहा है। तो वो हमारे ऊपर है कि हम किस टाइप से अपने आप को रख रहे हैं। नंबर टिप, सेकंड टिप्स की मैं आपसे बात करूंगी। अगर आपके बालों को आपको खुला रखने का शौक है, ओपन रखने का शौक है, तो अगर आप बीच में से बीच में से ऐसे मांग निकालते हैं, दोनों साइड वापस से वीडियो लगाया हुआ है, तो आपका जो फेस है वो यंग नहीं दिखेगा, वो यंग नहीं दिखेगा, आप मैच्योर दिखते हो अगर आप बीच में से कंघी कर रहे हो तो। और अगर आप हेयर स्टाइल साइड से निकाले हो जैसे कि मैंने अभी किया हुआ है, तो आपका फेस इसमें क्यूट दिखता है, आपका फेस इसमें यंग दिखता है और आप बहुत ज़्यादा प्रिटी लुकिंग करते हो। So number third number third मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ। अगर आपको बिंदी लगाने का बहुत ज़्यादा शौक है, आप बिंदी डेली बेसिस पे लगाते हो, तो अगर आप बड़ी बिंदी लगाते हो तो आपके फेस पे मैच्योरिटी दिखती है। अगर आप वहीं की वहीं वही बिंदी आप छोटी लगाते हो तो आपका फेस क्यूट दिखता है, आपका फेस यंग दिखता है। तो मैं आपको आज ऐसी ही चीज़ें बता रही हूँ जो आपको यंग दिखा सकती है और वो अपने ऊपर रहता है कि हम अपने आप को खुद को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं और आगे वाले मतलब खुद के लिए हो या आगे वाले के लिए हो, हम अपने आप को कैसे कैरी कर रहे हैं उसके ऊपर सारी चीज़ें रहती है। कभी कभी ऐसा होता है कि हम जब बहुत बार सोचते हैं, पर्सनली मैं ऐसा सोचती हूँ कि सेम ड्रेस है, ड्रेस एक जो हमने पहना है और एक जो बॉलीवुड में जो एक्ट्रेस वगैरह पहनती है, दोनों में डिफरेंस ये आ जाता है, अरे यार वो इतनी अच्छी दिख रही है, हम क्यों अच्छे नहीं दिख रहे हैं, जबकि सेम ड्रेस होता है। तो वो हमारे अपने आप को कैरी करने का तरीका होता है कि सेम ड्रेस कोई अलग तरीके से वेयर करता है, कोई अलग तरीके से वेयर करता है। तो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने आप को कैसे स्टाइल किया, अपने ड्रेस को कैसे कैरी किया, उस हिसाब से आप आगे वाले को प्रेजेंट होते हो और वही सेम चीज़ आपको अच्छी लगने लगती है और दूसरे को अच्छी नहीं लगती है, दूसरे की हमको अच्छी लगने लगती है और हमको हमारी चीज़ खुद को अच्छी लगती है, ये मेरे ऊपर अच्छा नहीं दिख रहा है। तो हमारे हमको अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हमने अपने आप को कैसे कैरी किया हुआ है। तो मैंने अभी तक आपको चार ऐसी टिप्स बता दी है, पहली हेयर ओपन रखने वाली, हेयर बांधने वाली, एक बिंदी वाली और एक ड्रेस वाली, कि जो आपके फेस को यंग दिखा सकती है। और फोर टिप्स मैं आपको, सॉरी फिफ्थ टिप्स मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे कि मेरे जैसे अगर कोई चबी है और आपको बहुत ज़्यादा मतलब पार्टी में आप कहीं जा रहे हैं या कहीं भी जा रहे हो और आपको थोड़ा पतला दिखना है, तो मैं आपको सजेशन देना चाहती हूँ कि अगर आप ब्लैक कपड़े वियर करते हैं, ब्लैक कपड़े, तो ब्लैक कपड़े में जो बॉडी है अपनी, जो अपन लोग हैं वो थोड़े स्लिम दिखते हैं। तो थोड़े स्लिम दिखने के ब्लैक कलर ऐसा कलर है जो कि अपने आप में अपने को स्लिम दिखाता है। ऐसा मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ कि ब्लैक कपड़े पहनने से आपको जो फीलिंग आती है कि हाँ मैं आज थोड़ी स्लिम दिख रही हूँ, और ब्लैक कपड़े अपने आप में बहुत अच्छे भी दिखते हैं, बहुत मेरा फेवरेट कलर है। अगर आप थोड़े हेल्दी है तो ब्लैक कपड़े ज़रूर वेयर करके देखिएगा कि आपको समझ में आएगा कि हाँ आज आप तो थोड़े स्लिम दिख रहे हो और आगे वाला भी, क्योंकि मुझे बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट आते हैं जिस दिन भी मैं ब्लैक कलर पहनती हूँ कि हाँ तू आज पतली दिख रही है, तूने वेट लॉस किया है क्या, ये सारी। तो मैंने आपको कुछ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आज शेयर किया है, छोटा सा वीडियो बनाया है कि मैंने सोचा कि चलो मैं अपने ऑडियंस के लिए छोटा सा वीडियो बना लेती हूँ, ताकि मेरे जो दिल की बात है, जो जैसे मैं अपने आप को कैरी करती हूँ, स्टाइल करती हूँ, मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर सकूँ। सो वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेक श्योर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में, ताकि उनको भी हेल्प हो जाए। सो, ऐसे ही छोटे से वीडियो के साथ में मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ लेके और बहुत ज़्यादा ही आपके लिए फैशनेबल चीज़ लेके। सो, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye everyone.